नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 12th english के first chapter the last lesson का अध्ययन करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है। यानी आज के इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर को मैं बहुत ही बारीकी से और बहुत सरल शब्दों में आपको पढ़ाने वाला हूं और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए अपने अध्याय पर चलते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि ये आपका the last lesson अध्याय का दूसरा वीडियो लेक्चर है। अगर आपने पहला वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के इसका पहला वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। चैनल की जो प्लेलिस्ट का नाम है उसका नाम है class 12th english UP board hindi medium. हालांकि आप किसी भी बोर्ड के विद्यार्थी हों, पढ़ना तो सबको एनसीईआरटी ही है, तो आपकी पुस्तक में ये अध्याय है और आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती। चलिए, अब अगर आपको पिछला वीडियो लेक्चर नहीं मिलता है तो आप ये काम कर सकते हैं कि स्क्रीन पर जो पट्टी चल रही है उस पर कॉल या फिर मैसेज करके भी दूसरा वीडियो लेक्चर मांग सकते हैं। और हाँ, अगर आपको सभी subject physics, chemistry, maths, bio, hindi, english के हैंड रिटन नोट्स चाहिए, इंग्लिश के क्वेश्चन आंसर और ग्रामर के नोट्स चाहिए, भाई बनाने का नोट्स तो समय नहीं होता किसी के पास, तो अगर आपके पास नोट्स बनाने का समय नहीं है, आप चाहते हैं कि बने बनाए नोट्स आपको मिल जाए, तो स्क्रीन पर जो नीचे पट्टी चल रही है उसमें जो नंबर चल रहा है उस पर कॉल या फिर मैसेज करके आप नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। सारी सुविधाएं हैं, मन लगाकर पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। अब पिछले वीडियो लेक्चर में आपने यहाँ तक पढ़ लिया था, आई वाज तक। अब यहाँ से हमें पढ़ना है। कहते हैं कि बट लेकिन नथिंग कुछ भी हैपेंड नहीं हुआ, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। एम हैमल, एम हैमल ने शॉ, शॉ मतलब होता है देखना, तो देखा सेकंड फॉर्म है शी का, तो शॉ मी, एम हैमल ने मी मुझे शॉ देखा, एंड और सैड बोला, वेरी काइंडली, वेरी बहुत काइंडली प्यार से, और बहुत प्यार से कहा। ऐसे भी कह सकते हैं कि एम हैमल ने मुझे देखा और बहुत दयालुतापूर्वक कहा, क्योंकि काइंड मतलब होता है दयालु, तो दयालुतापूर्वक कहा, go to your place, go जाओ, टू योर प्लेस अपने स्थान पर, क्विकली जल्दी, जल्दी अपने स्थान पर जाओ, लिटिल नन्हे फ्रेंच, नन्हे फ्रेंच, नन्हे फ्रेंच जल्दी अपने स्थान पर जाओ। वी हम वर।
बिगिनिंग, बिगिन मतलब होता है शुरू करना, तो वी वर बिगिनिंग, हम शुरू करने वाले थे, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में होता है ना वाज या वर, तो वी वर बिगिनिंग, हम शुरू करने वाले थे, विदाउट यू तुम्हारे बिना ही, विदाउट मतलब बिना, यू मतलब तुम्हारे, हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। रिवीजन कर लीजिए, बट नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, अर्थात मैंने सोचा था कि वो मुझे डांटेंगे या फिर मारेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। बट नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। एम हैमल शॉ मी, एम हैमल ने मुझे देखा, एंड सेड वेरी काइंडली, और बहुत दयालुतापूर्वक कहा, go to your place quickly, जल्दी से अपने स्थान पर जाओ, लिटिल फ्रेंज, नन्हे Franz. We were beginning without you, हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। I jumped over, jumped over का मतलब होता है उछल कर, द बेंच, मैं बेंच से उछल कर या फिर बेंच से कूद कर, कूदना भी कह सकते हैं जंप का मतलब। तो मैं बेंच से कूद कर, एंड सेट, सेट मतलब होता है बैठना, सेट डाउन कहते हैं ना, मैडम कहती है ना क्लास में सिट डाउन, तो वो सेकंड फॉर्म है सेट डाउन, बैठ गया, एट माई डेस्क, अपनी डेस्क पर, अपनी मेज पर। तो इसको बहुत ही सरल तरीके से आप ऐसे कह सकते हैं कि मैं jumped over the bench, bench से कूद कर, and sat down at my desk, अपनी डेस्क पर बैठ गया। नॉट नहीं, टिल देन, तब तक नहीं, तब तक नहीं, अर्थात पहले तो मैं घबराया था कि मुझे मार पड़ेगी, मुझे डांट पड़ेगी, तो मेरा ध्यान इधर उधर की चीज़ों में नहीं गया। तब तक तो मैं सिर्फ डर रहा था कि पहुंचूंगा तो मार पड़ेगी, पहुंचूंगा तो मार पड़ेगी। लेकिन जब मैं अपने स्थान पर बैठ गया उसके बाद, नॉट टिल देन, तब तक नहीं, कब तक नहीं लिखा है आगे, व्हेन, जब I had got a little, I had got, जब मैंने थोड़ा सा जीत लिया, अ लिटिल थोड़ा सा, अ लिटिल गॉट आई, जब मैंने, व्हेन, जब मैंने अ लिटिल थोड़ा सा, गॉट विजय प्राप्त कर ली, ओवर, ओवर का मतलब के ऊपर, किसके ऊपर, माई मेरे, फ्राइट डर के ऊपर। जब मैंने, व्हेन मतलब जब, आई मतलब मैंने, जब मैंने थोड़ी सी विजय प्राप्त कर ली मेरे भय के ऊपर, अर्थात जब मेरा डर थोड़ा सा कम हुआ, नॉट टिल देन उसके बाद। ठीक है, अब समझ में आ गया। नॉट टिल देन का मतलब है उसके बाद, किसके बाद, when I had got a little over my fright, जब मेरा डर थोड़ा सा कम हुआ, अर्थात जब मैंने अपने डर पर थोड़ी सी विजय प्राप्त कर ली, अर्थात जब मैंने अपने डर को थोड़ा सा जीत लिया, अर्थात जब मेरा डर थोड़ा सा कम हुआ। नॉट टिल देन, उसके बाद, डिड आई सी, मैंने देखा, did I see, I see मैंने देखा, क्या देखा, दैट की आवर टीचर, हमारे अध्यापक ने हैड पहन रखा था, हैड ऑन हीज अपना ब्यूटीफुल सुंदर ग्रीन हरा कोट, अपना सुंदर हरा कोट पहन रखा था। फिर से रिवीजन कर लीजिए। I jumped over the bench and sat down at my desk. मैं बेंच से कूद कर अपनी डेस्क पर सैट डाउन हो गया, अपनी डेस्क पर बैठ गया। Not till then when I had got a little over my fright. जब मेरा डर थोड़ा सा कम हुआ, नॉट टिल देन, तब मैंने देखा, या फिर उसके बाद मैंने देखा कि did I see, not till then did I see, उसके बाद मैंने देखा कि दैट आवर टीचर, हमारे अध्यापक ने हेड ऑन पहन रखा था। क्या पहन रखा था? ही इज ब्यूटीफुल, अपना, ही इज मतलब अपना, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, ग्रीन मतलब हरा, कोट मतलब कोट, अपना सुंदर हरा कोट पहन रखा था। तो इसका सीधा मतलब यह है कि जब मेरा डर थोड़ा सा कम हुआ, उसके बाद मैं हट जाता हूँ, स्क्रीन दिखनी चाहिए ना, हाँ। इसका सीधा सा मतलब है not till then when I had got a little over my fright. इसका सीधा सा मतलब आप बोलेंगे कि जब मेरा डर थोड़ा सा कम हो गया, not till then did I see, उसके बाद मैंने देखा दैट कि our teacher had on his beautiful green coat, हमारे अध्यापक ने अपना सुंदर हरा कोट पहन रखा था। ही इज अपनी फ्रिल्ड, फ्रिल्ड मतलब होता है झालरदार, झालरदार, अपनी झालरदार। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा करूंगा बेटा ताकि आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे। अपनी झालरदार, आ जाइए आप नीचे महोदय, अपनी झालरदार यहाँ पे लिखा है शर्ट, अपनी झालरदार शर्ट पहन रखी थी इस पर, एंड और द लिटिल छोटी ब्लैक काली सिल्क, सिल्क की कैप टोपी पहन रखी थी, और छोटी काली सिल्क की कैप टोपी पहन रखी थी। क्लियर है यहाँ तक? हालांकि ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये डिजिटल बोर्ड पर है, तो अगर आपको स्पष्ट रूप से ना दिख रहा हो तो अपने यूट्यूब से वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। अगर नहीं आता तो बड़े भैया या बड़ी बहन होंगी घर में, उनसे पूछिए, वो बताएंगे आपको, क्योंकि आप तो बच्चे हैं, अभी भी बच्चे हैं, आपको लगता है कि आप बहुत बड़े हो गए हैं, लेकिन हम लोगों की नज़र में आप अभी भी बच्चे हैं।
अगर आपको नहीं पता कि क्वालिटी कैसे बढ़ती है तो 720 या 480 पी पे उसको कर लीजिएगा, माताजी से, पिताजी से या फिर बड़े भाई बहन से कह के उसको करवा लीजिए, वहाँ पे आपको स्पष्ट रूप से सारी चीज़ें दिखाई देंगी। हालांकि मुझे लीपा पोती नहीं पसंद। लीपा पोथी से मेरा तात्पर्य है कि मैं भी चाहता तो इसको डिजिटल करवा सकता था, अर्थात इसकी पीपीटी बनवा सकता था, क्योंकि आपके माता-पिता के आशीर्वाद से और आपके प्यार की वजह से टाइपिस्ट हैं, लेकिन मुझे ना स्वभाव में सादगी, सरलता और स्थिरता पसंद है। मैं खुद ऐसा हूँ, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी पढ़ाई भी बिल्कुल मेरी तरह हो। मैं क्लास में केवल एक बात पर ध्यान देता हूँ और वो होता है कि मैंने जो पढ़ाया वो आपको समझ में आ जाए, ना कि इस बात पे कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो रंग बिरंगा दिखे। क्योंकि आप भी जानते हैं आजकल एक नया फैशन चल गया है मेकअप का। तो मेकअप से तो व्यक्ति सुंदर दिख सकता है, लेकिन वो बस थोड़े समय के लिए होता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का चरित्र गुणवान है, चरित्र महान है और चरित्र सादगीपूर्ण है, तो उसके किरदार की सुंदरता जीवन भर उसके साथ रहती है। मेकअप वाली सुंदरता तो बस कुछ सीमित समय के लिए है, कुछ समय बाद वो समाप्त हो जाएगी, लेकिन किरदार की सुंदरता जीवन भर उसके साथ रहेगी। बिल्कुल उसी तरह मैं चाहता तो इसको रंग बिरंगा करा सकता था और हवा हवाई में आपको पढ़ा सकता था, लेकिन वो पढ़ाई कुछ ही समय तक आपके पास रहती। जैसे अन्य स्थानों पर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता चला होगा कि भैया हवा हवा में जा रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो उस तरह से मैं भी पढ़ा सकता था, लेकिन मैं चुनता हूँ स्थिरता को, और स्थिरता यहाँ से आ सकती है कि आप डायरेक्ट पुस्तक से पढ़ें, एनसीईआरटी की सीधा बुक उठाई, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट किया, बोर्ड पे लगा दिया, ताकि हर एक चीज़ को स्पष्ट रूप से समझा सकूं, कुछ भी रंग बिरंगा अलग से ना हो, आपका दिमाग स्थिर रहे और आप आराम से पढ़ सकें। ठीक है, तो अगर क्वालिटी में दिक्कत है, जैसे दिखने में दिक्कत है, क्योंकि ये ये जो कुछ लाइनें लिखी हैं ये प्रिंट थोड़ी हल्की हुई हैं, तो अगर दिखने में दिक्कत है, हालांकि दिक्कत नहीं होगी, मेरे सामने इतनी बड़ी टीवी लगी है उस पर तो स्पष्ट रूप से सब कुछ दिख रहा है। हालांकि आपको दिक्कत है अगर, तो अपनी क्वालिटी बढ़ा लीजिए। यूट्यूब की क्वालिटी होती है वीडियो की 720 पे कर लीजिए, ये पैसेज पढ़ लीजिए, फिर आगे के पैसेज स्पष्ट रूप से आपको देखते रहेंगे क्योंकि वो मोटे-मोटे लिखे हैं, ये थोड़ा हल्की स्याही से लिखा गया है।
ठीक है, और डाटा की टेंशन मत लीजिए। ये पूरा वीडियो लेक्चर अगर आप 720p पर भी देखते हैं तो मुश्किल से 100 से 150 एमबी में आपका पूरा वीडियो लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। यूट्यूब पे ज़्यादा डाटा खर्च नहीं होता, ठीक है। चलिए, and the little black silk cap, और अपनी छोटी काली सिल्क की टोपी पहन रखी थी, ठीक है। तो अपनी झालरदार शर्ट और काली छोटी सिल्क की टोपी पहन रखी थी। ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, अब एम्ब्रॉयडर्ड क्या है? देखिए ये टोपी पहन रखी है महोदय ने। एम्ब्रॉयडर्ड का मतलब होता है, कभी-कभी आपने देखा होगा कि माताएं बहनें जब स्वेटर वगैरह बनाती हैं तो उस पर छोटे-छोटे फूल बना देती हैं। हम उसे आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं कि यार ये फूल का डिजाइन बना हुआ है, और उसी डिजाइन को शुद्ध हिंदी में कहें तो एम्ब्रॉयडर्ड अर्थात काशीदाकारी कहते हैं। इंग्लिश में उसको कहते हैं एम्ब्रॉयडर्ड और हिंदी में उसको कहते हैं काशीदाकारी करना। जिस पर काशीदाकारी की गई थी अर्थात फूल वगैरह का डिजाइन बना रहा होगा, या फिर हो सकता है कोई और डिजाइन बना रहा हो। ये तो मैं नहीं कह सकता कि कौन सा डिजाइन बना था, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ये लिखा है कि उस पर काशीदाकारी की गई थी। किसकी काशीदाकारी की, की गई थी ये नहीं लिखा है, ठीक है, स्पष्ट है सब कुछ। दैट जिसे ही वह, वोर मतलब होता है पहनना, नेवर वोर कभी नहीं पहनते थे, वोर सेकंड फॉर्म में है तो नेवर वोर कभी नहीं पहनते थे। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब होता है सिवाय, के अलावा, किसके अलावा? ऑन इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन मतलब होता है निरीक्षण करना, निरीक्षण एंड और प्राइज, प्राइज मतलब होता है पुरस्कार, वितरण, डेज दिनों के एक्सेप्ट अलावा, जिसे वो निरीक्षण और पुरस्कार वितरण दिनों के अलावा कभी भी नहीं पहनते थे। क्लियर है? That he never wore except on inspection and prize days, जिसे वहां निरीक्षण और पुरस्कार वितरण दिनों के अलावा कभी नहीं पहनते थे। बिसाइड्स, आप देखिए बिसाइड्स कह रहे हैं कि इसके अलावा, बिसाइड का मतलब होता है इसके अलावा, इसके अलावा द होल स्कूल, पूरा स्कूल विद्यालय सीम्ड प्रतीत हो रहा था सो बहुत ज्यादा स्ट्रेंज विचित्र एंड शलमन, शलमन मतलब होता है गंभीर, जैसे मैं गंभीर दिख रहा हूं आपको। इसके अलावा पूरा स्कूल ही बहुत विचित्र और गंभीर प्रतीत हो रहा था। बट लेकिन द थिंग, जिस बात ने दैट सरप्राइज्ड आश्चर्यचकित कर दिया मी मुझे, लेकिन जिस बात ने मुझे आश्चर्यचकित कर दिया मोस्ट सबसे ज्यादा, लेकिन जिस बात ने मुझे सबसे ज्यादा आश्चर्यचकित कर दिया वाज, वो बात ये थी कि टू सी, ये देखकर, ऐसे कह दीजिए, इन शब्दों को जोड़ देते हैं, लेकिन जिस चीज ने मुझे सबसे ज्यादा आश्चर्यचकित कर दिया वो ये था कि मैंने देखा, क्या देखा? ऑन द बैक बेंचेस की पीछे की बेंचेस पर, दैट जो वर हमेशा ऑलवेज, वर ऑलवेज हमेशा इम्पटी खाली रहती थी। पीछे की बेंचेस, मैंने देखा कि पीछे की बेंचेस जो हमेशा खाली रहती थी, द विलेज पीपल गांव के लोग सिटिंग बैठे हुए थे क्वाइटली चुपचाप, लाइक आवर सेल्फ हमारी ही तरह। उन पर गांव के लोग हमारी ही तरह बिल्कुल चुपचाप बैठे थे। हालांकि इसके आगे चलने से पहले हम रिवीजन करेंगे, लेकिन अभी लगता है यहाँ तक आ जाना चाहिए, ठीक है। ओल्ड हाउस, ओल्ड हाउसर मतलब बूढ़ा हाउजर बैठा था, विथ हिज अपनी three cornered, three corner, corner मतलब होता है कोना, थ्री मतलब तिकोना, थ्री कॉर्नर मतलब तिकोना, तिकोनी हैट टोपी पहने हुए, अपनी तिकोनी टोपी पहने हुए ओल्ड हाउजर बूढ़ा हाउजर बैठा था। यहां से लेकर यहां तक एक बार रिवीजन कर लीजिए। And a little black silk cap, इसका मतलब हो जाएगा कि काली छोटी सिल्क की टोपी पहन रखी थी। चलिए मैं सीधा सीधा रिवीजन कराता चलता हूँ। ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, जिस पर कासीदाकारी की गई थी। That he never wore except on inspection and prize days, जिन्हें वह निरीक्षण और पुरस्कार वितरण दिनों के अलावा कभी नहीं पहनते थे। Besides, the whole school seemed so strange and solemn. इसके अलावा पूरा विद्यालय बहुत ही विचित्र और गंभीर लग रहा था। But the thing that surprised me most was to see on the back benches that were always empty, the village people sitting quietly like ourselves. लेकिन जिस चीज ने मुझे सबसे ज्यादा आश्चर्यचकित किया था वह यह थी कि हमेशा खाली रहने वाली पीछे की बेंचों पर गांव के लोग हमारी ही तरह चुपचाप बैठे थे। Old Hauser with his three cornered hat, अपना या फिर कह सकते हैं कि अपनी तिकोनी टोपी पहने ओल्ड हाउजर, बूढ़ा हाउजर बैठा था, या फिर कह सकते हैं कि बूढ़ा बैठा था। आप अपने शब्दों को और सुधारना चाहें तो ही थ्री कॉर्नर्ड हैट को आप कह सकते हैं, हिज थ्री कॉर्नर्ड हैट को आप कह सकते हैं अपना तिकोना टोप।
हिंदी में टोप का मतलब भी टोपी होता है, टोपी का मतलब तो टोपी होता ही है, ठीक है। तो अपना तिकोना टोप पहने हुए बूढ़ा हाउजर बैठा था, या फिर अपनी टोप तिकोनी टोपी पहने हुए बूढ़ा हाउजर बैठा था। अब मैं आपको स्वतंत्र करता हूं कि आप किस शब्द का चयन करेंगे, क्योंकि आप अपनी स्वतंत्रता के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। जाहिर सी बात है आप क्या शब्द चयन करेंगे इसके लिए तो आप स्वतंत्र ही हैं। मैं तो बस अपनी बातों को रख सकता हूं आपके सामने। हाँ, विथ his three cornered hat, अपनी तिकोनी टोपी पहने हुए बूढ़ा हाउजर बैठा था। द फॉर्मर, फॉर्मर, ये जो फॉर्मर शब्द लिखा है इसका मतलब होता है भूतपूर्व। फार्मर भी होता है, फार्मर मतलब किसान होता है, ये फॉर्मर का मतलब होता है भूतपूर्व। मेयर, भूतपूर्व मेयर बैठे थे। द फॉर्मर भूतपूर्व पोस्ट मास्टर, पोस्ट मास्टर बैठे थे। एंड सेवरल अदर्स, और बिसाइड्स इसके अलावा सेवरल अदर्स, सेवरल मतलब सेवरल अदर, अदर मतलब अन्य, सेवरल मतलब बहुत से अन्य लोग, और इसके अलावा बहुत से अन्य लोग भी बैठे थे। तो कहने का मतलब कि पूरा गांव ही इकट्ठा हो गया था। क्या भैया लड्डू उड्डू बैठ रहा था क्या? <laughs> चलिए, एवरीबॉडी, हर एक व्यक्ति लुक्ड सैड, दुखी दिख रहा था। सैड मतलब दुखी, लुक्ड मतलब दिखाई पड़ना, तो हर व्यक्ति दुखी दिखाई पड़ रहा था। एंड हाउजर, और वहां हाउजर या फिर बूढ़ा, मैं चाहूंगा कि आप बूढ़ा कहें या फिर आप हाउजर कहें, इसका चयन आप खुद करें। मैं कहता हूं Hauser. And Hauser had brought, लाया था, क्या लाया था? एन एक ओल्ड, पुरानी प्राइमर, प्राइमर मतलब होता है बाल पुस्तक, जो सबसे पहली पुस्तक आपको मिली थी जिसपे का से कबूतर, खा से खरगोश, गा से गमला, घा से घड़ी और अंगा माने कुछ हो नाही लिखा था, वो थी बाल पुस्तक। ठीक है, तो बूढ़ा हाउजर अपने साथ एक पुरानी बाल पुस्तक ब्रॉट लाया था। ब्रिंग, ब्रॉट, ब्रॉट, ब्रिंग मतलब लाना, तो ब्रॉट सेकंड फॉर्म में आ गया, तो हम कह सकते हैं कि बूढ़ा हाउजर अपने साथ, अच्छा थर्ड फॉर्म में लिखा है हैड ब्रॉट है, तो बूढ़ा हाउजर अपने साथ एक पुरानी बाल पुस्तक लाया था। ठीक है, अब देखिए हैड लगा है इसलिए मैंने कहा कि थर्ड फॉर्म है। ठीक है, सेकंड और थर्ड दोनों ब्रॉट, ब्रॉट ही होता है इसका। थम्ड, जो थम्ड हो गए थे, एट द एज मतलब होता है किनारे, जिसके पृष्ठों के किनारे थम्ड हो गए थे अंगूठे से, थंब मतलब अंगूठा, तो अंगूठे से ही ना आप जब किसी पुस्तक का पेज पलटते हैं तो अंगूठे से ही पलटते हैं ना। जैसे मेरे पास मान के चलिए ये आपकी हिंदी वाले सर की पुस्तक रह गई है, ये इससे प्रिंट करवाते हैं वो, मतलब पीपीटी बनवाते हैं, गाइड नहीं है, पुस्तक है उनकी। तो जैसे अब मैं ये पुस्तक खोलूँगा तो इसका ये पन्ना पलटूँगा अंगूठे से ही ना, अंगूठा और उंगली, ये पलटा मैंने, ये पलटा मैंने, ये पलटा मैंने। तो बच्चा आप जानते हैं कि जैसे जैसे ये पुस्तक पुरानी होती जाएगी, इसके ये जो पेजेस हैं, ये यहाँ जहाँ पर मैं पन्ना पलट रहा हूँ बार बार, ये धीरे धीरे काले पड़ जाते हैं। तो वही वो कह रहे हैं कि जिसके पृष्ठों के किनारे, पृष्ठ मतलब ये पूरा पृष्ठ है लेकिन पृष्ठ का किनारा ये है, तो जिसके पृष्ठों के किनारे थम्ड हो गए थे अंगूठे से बार बार पेज या फिर पन्ने उलटने की वजह से या फिर पलटने की वजह से गंदे हो गए थे, जिसके पृष्ठों के किनारे अंगूठे से बार बार पृष्ठ या फिर पन्ने पलटने की वजह से गंदे हो गए थे। एंड और ही, कौन ही, हाउजर, और उसने held it open, held it open इसको खुला रखा था, ऑन हीज अपने नीज घुटनों पर, और उसने इसे खोलकर अपने घुटनों पर रखा था। जैसे आप बैठ गए तो अपने अपने घुटनों पर पुस्तक रख ली, और उसने इस पुस्तक को खोलकर अपने घुटनों पर रखा था। विथ हिज और उसके ग्रेट बड़े, देखिए ग्रेट मतलब होता है महान, और यहाँ पर ग्रेट का मतलब है बड़ा, उसका बड़ा स्पेकल्स मतलब होता है चश्मा, दादाजी का चश्मा गोल, ठीक है, चश्मा, ऐनक, जो चाहे आप कह सकते हैं। और उसका बड़ा चश्मा लेइंग पड़ा हुआ था अक्रॉस द पेजेस, पृष्ठों के अक्रॉस, पृष्ठों के ऊपर। अब जैसे मैं ही कह दूँ कि ये जो मेरी पेन है, ये जो पृष्ठ है, मेरी पेन ऐसे पृष्ठ के ऊपर पड़ी है, तो उसका चश्मा ऐसे पृष्ठ के ऊपर पड़ा था, ठीक है। उसने चश्मा भी लाया था वो कि अगर जरूरत पड़ी तो मैं पढ़ूँगा। मैं रिवीजन करवा दूँ एक बार, यहाँ तक हो गया था। द फॉर्मर मेयर, भूतपूर्व मेयर, द फॉर्मर पोस्ट मास्टर, भूतपूर्व पोस्ट मास्टर एंड सेवरल अदर्स, और गाँव के बहुत से अन्य लोग बैठे हुए थे। एवरीबॉडी लुक्ड सैड, हर एक व्यक्ति दुखी दिखाई पड़ रहा था। And Hauser had brought an old primer, और बूढ़ा हाउजर या फिर बूढ़ा अपने साथ एक बाल पुस्तक लाया था। थम्ड एट द एजेस, जिसके पृष्ठों के किनारे अंगूठे से बार बार पन्ने उलटने की वजह से गंदे हो गए थे। And he held it open on his knees, और उसने इस पुस्तक को खोलकर अपने घुटनों पर रखा था। With his great spectacles laying across the pages, और उसका बड़ा चश्मा पृष्ठों पर पड़ा था।
अब हम थोड़ा सा आगे चलेंगे। मुझे हल्की फुल्की महक आ रही है कि ये चैप्टर अब एक नया मोड़ लेने वाला है। वाइल जब आई मैं वाज वंडरिंग सोच रहा था अबाउट इट ऑल इन सभी चीज़ों के अबाउट बारे में। जब मैं इन सभी इट मतलब इन ऑल मतलब सभी तो इट ऑल इन सभी चीज़ों के अबाउट बारे में वंडरिंग सोच रहा था। इतना बड़ा बड़ा लिखा है ना, मेरे सामने तो ऐसा लग रहा है कि जैसे इतना बड़ा, आपको तो छोटू सा दिख रहा होगा, मुझे मैं एकदम पास से देख रहा हूँ ना, मुझे लग रहा है इतना बड़ा बड़ा है। अब मुझे वंडर इतना बड़ा दिखाई दे रहा है बेटा, आप समझ सकते हैं, आप कल्पना कर सकते हैं, ठीक है। देखिए मेरे सामने इतना बड़ा दिख रहा है और मेरा चेहरा कितना है, मेरे चेहरे से कितना ज़्यादा है, और मेरी नज़रों की तुलना की जाए तो इतनी है। ये आप कल्पना कर सकते हैं मुझे कितना बड़ा दिख रहा होगा। तो एक एक चीज़ मुझे समझनी पड़ रही बहुत स्पष्ट रूप से, बड़ी मेहनत करनी पड़ रही है। लेकिन हालांकि ये बात मायने नहीं रखती, आप अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं तो मेरे लिए इतना काफ़ी है। While I was wondering about it all, जब मैं इन सभी चीज़ों के बारे में सोच रहा था, देखिए मेरी पेन गिर गई। एम हैमल, एम हैमल माउंटेड बैठ गए हिज चेयर अपनी कुर्सी पर। जब मैं इन सभी चीज़ों के बारे में सोच रहा था कि तभी एम हैमल अपनी कुर्सी पर बैठ गए, एंड और इन द सेम उसी ग्रेव गंभीर एंड जेंटल और विनम्र टोन अंदाज में, और उसी गंभीर और विनम्र अंदाज में विच जिसका ही हैड उन्होंने यूज्ड प्रयोग किया था टू मी मेरे ऊपर, जिसका उन्होंने मेरे ऊपर प्रयोग किया था या फिर जिसका उन्होंने मेरे लिए प्रयोग किया था, अर्थात मुझसे भी बड़े प्यार से कहा था कि अपने स्थान पर जाओ बड़े दयालुतापूर्वक, तो उसी तरह से जैसा उन्होंने मुझसे कहा था बिल्कुल उसी अंदाज में, बड़े गंभीर और विनम्र अंदाज में जिसका उन्होंने मेरे लिए प्रयोग किया था, सैड बोला, क्या बोला, माय चिल्ड्रन मेरे बच्चों, दिस यहाँ इज है the last lesson अंतिम पाठ, यहाँ अंतिम पाठ है, आई शैल जो आई मैं गिव यू आपको पढ़ाऊंगा, ये अंतिम पाठ है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। द ऑर्डर आदेश है कम आ गए हैं फ्रॉम बर्लिन, बर्लिन से, बर्लिन से आदेश आ गए हैं टू टीच की पढ़ाया जाएगा ओनली जर्मन, केवल जर्मन, कि केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी इन द स्कूल विद्यालयों में of Alsace and Lorraine, Alsace और लॉरेन के। तो जब मैं इन सभी चीज़ों के बारे में सोच रहा था, एम हैमल अपनी कुर्सी पर बैठ गए और उसी गंभीर और विनम्र अंदाज में जिसका उन्होंने मेरे लिए प्रयोग किया था कहा, मेरे बच्चों ये अंतिम पाठ है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। बर्लिन से आदेश आ गए हैं कि अल्सास और लॉरेन की स्कूलों में ओनली जर्मन, अब केवल जर्मन भाषा टीच पढ़ाई जाएगी।
अल्सास और लॉरेन के स्कूलों में अब केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। ऐसे भी कह सकते हैं कि अल्सास और लॉरेन के स्कूलों में केवल जर्मन पढ़ाए जाने का आदेश बर्लिन से आ गया है। द न्यू मास्टर, नए अध्यापक यहाँ पे है, मैं आ जाता हूँ सामने उसी टेक्स्ट के। तो न्यू मास्टर, नए अध्यापक कम्स आ जाएंगे टुमारो कल, नए अध्यापक कल आ जाएंगे। दिस यहाँ इज है योर आपका लास्ट अंतिम फ्रेंच, फ्रेंच भाषा का लेसन पाठ, ये फ्रेंच भाषा का आपका अंतिम पाठ है, अर्थात आज के बाद आप दोबारा कभी फ्रेंच भाषा का पाठ नहीं पढ़ पाएंगे। आई मैं वांट चाहता हूँ यू कि आप टू बी हो वेरी अटेंटिव, बहुत अटेंटिव हो, बहुत एकाग्र हो। मैं चाहता हूँ कि आप सब बहुत एकाग्र हो। रिवीजन कर लें। While, while I was wondering about it all, जब मैं इन सब पर विचार कर रहा था या फिर जब मैं इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा था, M Hamel mounted his chair, M Hamel अपनी कुर्सी पर बैठ गए। And in the same grave and gentle tone which he had used to me, और उसी गंभीर और विनम्र अंदाज में जिसका प्रयोग उन्होंने मेरे लिए किया था, सेड कहा, my children this is the last lesson I shall give you, मेरे बच्चों ये अंतिम पाठ है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। The order has come from Berlin to teach only German in the school of Alsace and Lorraine. Alsace और लॉरेन के स्कूलों में केवल जर्मन पढ़ाए जाने का आदेश बर्लिन से आ गया है। The new master comes tomorrow, नए अध्यापक कल आ जाएंगे। यहाँ आपका ऐसे कह सकते हैं कि this is your last French lesson, यहाँ आपका फ्रेंच भाषा का अंतिम पाठ है। I want you to be very attentive, मैं चाहता हूँ कि आप बहुत एकाग्र रहें। ठीक है, मैं पूरी तरह से हट जाता हूँ और पूरा बोर्ड छोड़ देता हूँ ताकि आपको हर चीज़ स्पष्ट रूप से दिखाई दे। थोड़ा सा ऊपर चलेंगे, कहता है what a thunder clap. Thunder clap होता है बिजली गिर जाना, बिजली गिरती है ना आसमान से, तो थंडर क्लैप बिजली की कड़कड़ाहट। तो बिजली की कड़कड़ाहट, दीज वर्ड ये शब्द वर टू मी मेरे लिए थे, वर टू मी मी मेरे लिए, दीज वर्ड ये शब्द ऐसे थे जैसे वाटर थंडर क्लैप, जैसे बिजली की कड़कड़ाहट हो। इसको आप और थोड़ा सा सुधार कर सीधा सीधा कह सकते हैं कि दीज वर्ड, इन शब्दों को सुनकर मी मुझे ऐसा लगा जैसे थंडर क्लैप मेरे ऊपर बिजली गिर गई हो। इन शब्दों को सुनकर मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे ऊपर बिजली गिर गई हो। या फिर आप पुस्तक की भाषा में कहना चाहें तो आप कह सकते हैं कि ये शब्द मेरे लिए बिजली की कड़कड़ाहट के समान थे। भाई आप रास्ते से जा रहे हैं, एकाएक आसमान में बिजली कड़क जाए, आप दबक जाते हैं, ऐसे करें क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया, आश्चर्यचकित हो जाना, भौचक्का रह जाना, हैरान हो जाना। तो वो भी हैरान हो गया, अरे ये क्या बोल दिया आपने।
ओह अरे द ब्रिचेस अभागे लोग, किसको अभागा कह रहा है? दैट वाज व्हाट यही, दैट वाज व्हाट यही दे उन लोगों ने हैड पुट अप लगा दिया था एट द टाउन हॉल सभागार पर। उस सभागार पर जब आ रहा था, जब उससे उस वॉक्टर नामक लोहार ने कहा था कि स्कूल पहुंचने के लिए तुम्हारे पास बहुत समय है, उन सभी लोगों को अभागा बोल रहा है वो। उन अभागे लोगों ने, सब अभागे हैं क्योंकि उनका देश उनसे छिन गया है, तो उन अभागे लोगों ने सभागार पर यही लिख दिया था, अर्थात सभागार पर यही सूचना लिखी थी कि अब अल्सास और लॉरेन के स्कूलों में फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी। तो अब इसको पता चला कि क्यों सभागार पर इतनी भीड़ लगी थी जब ये विद्यालय के लिए भागा भागा आ रहा था। ओह अरे द ब्रिचेस अभागे लोग, दैट वाज वॉज यही दे हैड पुट अप उन्होंने लिख दिया था या फिर उन्होंने लगा दिया था द टाउन हॉल सभागार पर, सभागार पर उन्होंने यही लगा दिया था। सीधा सीधा आप कह सकते हैं अरे, ओह का मतलब होता है अरे, द ब्रेचेस अभागे लोग, that was what they had put up at the town hall, सभा सभागार पर उन्होंने यही लगा दिया था। अरे अभागे लोग, सभागार पर उन्होंने यही लगा दिया था। माई मेरा लास्ट अंतिम फ्रेंच भाषा का लेसन पाठ, मेरा फ्रेंच भाषा का अंतिम पाठ। वाई क्यों भाई, मेरी क्या गलती है इसमें, क्यों मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? आई हार्डली मैं बड़ी मुश्किल से न्यू सीख सका था हाउ टू राइट लिखना, मैं लिखना भी बड़ी मुश्किल से सीख सका था। भाई जब आपने लिखना शुरू किया होगा तो बहुत लंबा संघर्ष किया होगा, आपने पेन पकड़ा होगा, फिर टेढ़े मेढ़े अक्षर बने होंगे, फिर आपने धीरे धीरे लिखना शुरू किया होगा। तो वो बच्चा भी कह रहा है कि भाई क्यों, आई हैड हार्डली नहीं, यहाँ पे है I hardly knew how to write, मैं अपने शब्दों को बदल देता अभी तो, मैं बड़ी मुश्किल से तो लिखना सीख सका था। आई शुड मैं शुड नेवर कभी भी नहीं लर्न सीख पाऊंगा एनी मोर इससे अधिक, इससे अधिक मैं अब कभी नहीं सीख पाऊंगा। आई मैं या फिर मुझे मस्ट अवश्य ही स्टॉप रुक जाना पड़ेगा देयर यहीं पर, अब मुझे यहीं पर रुक जाना पड़ेगा। जब टीचर ही नहीं रहेंगे तो पढ़ाएगा कौन, अब मुझे यहीं पर रुक जाना पड़ेगा। Then I must stop there then, अर्थात अब मुझे यहीं पर रुक जाना पड़ेगा।
ओह अरे, हाउ सॉरी, मुझे कितना दुख हो रहा था। सॉरी होना, दुखी होना, मुझे कितना दुख हो रहा था या फिर मैं कितना दुखी हो रहा था। आई वाज, मैं, तो हाउ सॉरी आई वाज, मैं कितना दुखी हो रहा था। आई मतलब मैं, वाज मतलब था, सॉरी मतलब दुखी होना, हाउ मतलब कितना, मैं कितना दुखी हो रहा था। फॉर नॉट, फॉर मतलब के लिए, किसके लिए, नॉट लर्निंग ना पढ़ने के लिए, माई अपना लेसन पाठ, अपना पाठ ना पढ़ने के लिए, हाउ सॉरी आई वाज, मैं कितना दुखी हो रहा था। आप भी अपनी पढ़ाई को कल पर टालते जाते हैं कि कल पढ़ूंगा, कल पढ़ूंगा, कल पढ़ूंगा। तो वही वो भी कह रहा है कि मैं अपना पाठ ना पढ़ने के लिए कितना दुखी हो रहा था। फॉर शील्ड, सीकिंग, सीकिंग है, यल दिख रहा था ये, आपको के दिख रहा है ना, हाँ बोर्ड पर तो के दिख रहा है। फॉर सीकिंग, सीकिंग मतलब होता है ढूंढना, चिड़ियों के अंडे, बर्ड्स, उसके बाद अपोस्ट्रोफी एस लगा है जिसका मतलब होता है काकी के, और एक्स लिखा है अंडे। तो चिड़ियों के अंडे ढूंढना, चिड़ियों के अंडे ढूंढने पर मैं कितना दुखी हो रहा था। भाई मुर्गी पालन अगर कोई लोग करते हैं तो मुर्गियों के अंडे ढूंढने पड़ते हैं ना कि कहाँ अंडा दिया है मुर्गी ने, ठीक है। तो चिड़ियों के अंडे ढूंढने के लिए मैं कितना दुखी हो रहा था। और अथवा गोइंग स्लाइडिंग, स्लाइडिंग फिसलने पर, कहाँ पर, ऑन द सार, सार देखिए जैसे हमारे यहाँ पे, हमारे इलाहाबाद में नदी है गंगा, उसी तरह से अल्सास और लॉरेन की सीमा पर एक नदी बहती है और उस नदी का नाम है शार। तो शार नदी पर स्लाइडिंग करने के लिए, स्लाइड करना तो सुना ही होगा, आप भी अगर नदी किनारे गए होंगे तो स्लाइड किया होगा आपने, फिसले होंगे वहां की जमीन पर, तो स्लाइड मतलब फिसलना। तो सार नदी पर फिसलने के लिए मैं कितना दुखी हो रहा था, ठीक है। Oh how sorry I was for not learning my lesson, अपना पाठ ना याद करने, फॉर सीकिंग बर्ड्स, एक पक्षियों के अंडे ढूंढने, और सार पर फिसलने जाने के लिए हाउ सॉरी आई वाज, मैं कितना दुखी हो रहा था। अब आप चाहें तो एक साथ पूरा मेरी तरह जोड़ के पढ़ सकते हैं या फिर एक एक पढ़ सकते हैं। ये जो सार है ये सार नदी है, एक नदी है उसका नाम है शार, ठीक है। हमारे यहाँ गंगा नदी बहती है, हमसे मुश्किल से एक किलोमीटर की दूर पर हैं क्योंकि हम बैंक रोड पे हैं, एक नहीं और होंगी, कम से कम ढाई किलोमीटर पड़ जाएगा, ठीक है। माय बुक्स, मेरी किताबें, दैट हैड सीम्ड, जो प्रतीत हो रही थी, सच ए नॉनसेंस, नॉनसेंस मतलब बोझ, जो एक बोझ लग रही थी, मेरी किताबें जो एक बोझ लग रही थी।
अ वाइल अगो थोड़ी देर पहले, मेरी किताबें जो थोड़ी देर पहले एक बोझ लग रही थी, सो हैवी बहुत भारी टू कैरी ले जाने में, और ले जाने में बहुत भारी थी। तो आप इसको ऐसे सीधा सीधा पूरा जोड़कर कह सकते हैं कि मेरी किताबें जो अब तक एक बोझ लग रही थी, माई ग्रामर मेरा व्याकरण, एंड माई हिस्ट्री और मेरा इतिहास ऑफ द सेंट और संतों का, और संतों का मेरा इतिहास। भाई हमारे यहाँ भी बहुत संत हुए, स्वामी विवेकानंद हुए, महात्मा गांधी हुए, भगत सिंह हुए, तो वीर शिवाजी हुए, तो ये सब महाराणा प्रताप हुए, ये सब हमारे संत हैं या फिर हमारे देश के महान लोग हैं जिनके बारे में बात करके हमें बड़ा गर्व महसूस होता है कि ये हमारे देश के लोग थे। तो वही बात कि मेरे संतों का इतिहास वर ओल्ड, ये सब ओल्ड फ्रेंड्स पुराने मित्र हो चुके थे नाउ अब अब पुराने मित्र हो चुके थे। भाई अगर किसी से नई नई मित्रता हुई हो, दो चार दिन की मित्रता हो, मित्रता टूट जाए तो ज़्यादा दुख नहीं होता। लेकिन कोई ऐसा मित्र हो जिसके साथ बचपन से आप पढ़ रहे हो और आपकी किसी नादानी की वजह से या फिर उसकी किसी नादानी की वजह से या बातों में अनबन की वजह से मित्रता टूट जाए तो बहुत तकलीफ होती है कि बताइए हमारे इतने पुराने मित्र थे फिर भी हमको छोड़ दिया। उसी तरह से ये पुस्तक भी हुई, ये ग्रामर भी और ये संत भी उसके पुराने मित्र थे। वो जब से पैदा हुआ था तब से वो इन्हीं के बारे में सुन रहा था, तो अब ये इन सब चीज़ों को छोड़ना उसके लिए बहुत मुश्किल था। माई ग्रामर मेरा व्याकरण and my history of the saint और संतों का मेरा इतिहास वर ओल्ड फ्रेंड्स नाउ अब पुराने मित्र हो चुके थे। दैट आई कुडंट, दैट जिन्हें आई मैं couldn't give up, could not give up, can मतलब सकता था, कुड नॉट मतलब सॉरी कैन मतलब सकना होता है, कुड का मतलब होता है सकता, नॉट नहीं सकता था, क्या नहीं सकता था, गिव अप छोड़ सकता था, जिन्हें मैं छोड़ नहीं सकता था। एंड एम हैमल और एम हैमल टू, मैं एम हैमल टू, एम हैमल को भी नहीं छोड़ सकता था। द आइडिया यहाँ विचार दैट की ही वाज गोइंग, वो जा रहे थे अभी दूर, ये विचार कि वो दूर जा रहे थे। दैट और आई मैं शुड नेवर दोबारा सी देखूँगा नहीं, और मैं उनको दोबारा कभी नहीं देखूँगा, हिम उनको अगेन दोबारा। द आइडिया है विचार दैट की ही वाज गोइंग, वो जा रहे थे अभी दूर, यह विचार कि वो दूर जा रहे थे। दैट आई और मैं should never see him again, him उनको अगेन दोबारा, नेवर सी कभी नहीं देख पाऊँगा। यह विचार कि वो दूर जा रहे थे और मैं उनको दोबारा कभी नहीं देख पाऊँगा। मेड मी, इस विचार ने मेड मी फॉरगेट मुझे भुला दिया था। क्या भुला दिया था? ऑल अबाउट उन सभी चीज़ों के बारे में। किन सभी चीज़ों के बारे में? ही इज रूलर, उनकी रूलर, उनकी छड़ी के बारे में, एंड हाउ क्रैंकी, और वो कितने ही वाज, वो थे, ही मतलब वहाँ, वाज मतलब थे, क्रैंकी, क्रैंकी मतलब होता है बदमिजाज। अध्यापक कभी आपसे प्यार से बात नहीं करते, वो हमेशा बदमिजाज रहते हैं, क्योंकि अगर वो प्यार से बात करेंगे तो आप उनका पाठ कभी याद नहीं करेंगे। तो आपको डरा कर रखते हैं, धमका कर रखते हैं, तो वो बदमिजाज रहते हैं। जो आपसे मिजाज से पेश ना आए वो होता है बदमिजाज। ठीक है, मुझे लगता है कि मुझे इसको रिवीजन कराना चाहिए, लेकिन थोड़ी दूर खड़ा हो गया तो मुझे स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। The idea that he was going away, that I should never see him again, यह विचार कि वो दूर जा रहे थे और मैं अब उन्हें दोबारा कभी नहीं देखूंगा, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि मैं उनको दोबारा कभी देख नहीं पाऊंगा, मेड मी फॉरगॉट, इस विचार ने मुझे भुला दिया था, ऑल अबाउट हिज रूलर, उनकी छड़ी के बारे में, and how cranky he was, और वो कितने बदमिजाज थे। ठीक है, तो पूरा कर लें माय लास्ट फ्रेंच लेसन से, तो ये हो जाएगा my last French lesson, French भाषा का मेरा अंतिम पाठ। वाई, अरे क्यों, I hardly knew how to write, मैं बड़ी मुश्किल से ही लिखना सीख पाया था। I should never learn any more, मैं अब इससे आगे कभी नहीं सीख पाऊंगा। I must stop there then, वहीं और उसी समय मुझे रुक जाना होगा। Oh how sorry I was for not learning my lesson. आ ओह मतलब अरे, how sorry I was for not learning my lesson, मैं अपना पाठ ना याद करके सीकिंग बर्ड्स एग्स, पक्षियों के अंडे ढूंढने और going sliding on the सार, और सार पर फिसलने जाने पर हाउ सॉरी आई वाज, कितना दुखी हो रहा था। My books that had seemed such a nonsense a while ago, so heavy to carry, so heavy बहुत भारी टू कैरी, ले जाने में, ले जाने में बहुत भारी थी और एक नॉनसेंस लग रही थी, एक बोझ लग रही थी। तो ये पूरा जोड़कर आप ऐसे पढ़ेंगे, माई बुक्स मेरी किताबें, that had seemed such a nonsense a while ago, so heavy to carry, अर्थात मेरी पुस्तकें या फिर मेरी किताबें जो थोड़ी देर पहले ले जाने में बहुत भारी और एक बड़ी समस्या लग रही थी। माय ग्रामर मेरा व्याकरण, and my history of the saint, मेरा व्याकरण और संतों का इतिहास। और ओल्ड फ्रेंड्स नाउ, अब पुराने मित्र हो गए थे। That I couldn't give up, जिन्हें मैं छोड़ नहीं सकता था। एंड एम हैमल टू, और मैं एम हैमल को भी नहीं छोड़ सकता था। The idea that he was going away, यह विचार कि वो जा रहे थे, that I should never see him again, और अब मैं उनसे फिर नहीं मिल सकूंगा या फिर अब मैं उनको दोबारा नहीं देख सकूंगा, इस विचार ने मेड मी फॉरगॉट।
ऑल अबाउट हिज रूलर, मुझे उनके डंडे के बारे में या फिर उनकी छड़ी के बारे में, and how cranky he was, और वो कितने बदमिजाज थे, इस सब के बारे में सब कुछ भुला दिया था। अब बात स्पष्ट हो गई होगी आपकी, ठीक है। पुअर मैन, बेचारा व्यक्ति, बेचारा किसको कह रहा है वो? अपने अध्यापक को, बेचारा आदमी। It was in honour, it was in honour सम्मान देने के लिए, ऑनर मतलब सम्मान देना, ऑफ दिस इस लास्ट लेसन अंतिम पाठ को, इस अंतिम पाठ को सम्मान देने के लिए दैट ही उन्होंने हैड पुट ऑन पहने थे, ही इज अपने फाइन सुंदर संडे रविवारीय क्लॉथ्स कपड़े, अपने रविवारीय कपड़े पहने थे। इस अंतिम पाठ को बेचारा आदमी या फिर बेचारा व्यक्ति, it was in honour of this last lesson अपने अंतिम पाठ को सम्मान देने के लिए ही he had put on his fine Sunday clothes, उसने उन्होंने अपने सुंदर रविवारी कपड़े पहने थे। एंड और नाउ अब आई अंडरस्टूड मैं समझ गया, और अब मैं समझ गया। क्या समझ गया? थोड़ा सा बड़ा करेंगे तब मैं भी समझूंगा और आप भी समझेंगे कि बच्चे ने क्या बात बोली थी। अब मैं समझ गया, मुझे भी समझा दो भाई, क्या समझे हैं आप, क्या समझे हैं भाई? अरे इधर आइए वाई, वाई कि क्यों द ओल्ड मैन बूढ़े लोग ऑफ द विलेज गांव के वर सिटिंग बैठे हुए थे देयर वहां पर, in back of the room कमरे में पीछे। और अब मैं समझ गया कि क्यों गांव के बुजुर्ग लोग उस कमरे में बैक पीछे सिटिंग बैठे हुए थे। ऐसे भी कह सकते हैं कि कमरा ना कह के आप सीधा सीधा कह सकते हैं कि क्लासरूम अर्थात कक्षा में पीछे बैठे हुए थे। और अब मैं समझ गया कि गांव के बूढ़े लोग उस कक्षा में पीछे क्यों बैठे थे, क्यों बैठे थे। चलिए देखते हैं। इट वाज बिकॉज ऐसा इसलिए था क्योंकि, इट वाज ऐसा था बिकॉज क्योंकि, ऐसा इसलिए था क्योंकि दे वर सॉरी वो भी दुखी थे। टू, टू मतलब होता है भी, दे वर टू सॉरी वो भी दुखी थे। किस बात को लेकर दुखी थे? दैट की दे हैड नॉट वो नहीं गॉन गए थे टू स्कूल विद्यालय मोर ज्यादा, कि वो ज्यादा विद्यालय नहीं जा सके थे। वो भी इस बात को लेकर दुखी थे कि वो ज्यादा विद्यालय नहीं जा चुक-, जा सके थे। इट वाज यह देयर उनका वे तरीका था ऑफ थैंकिंग धन्यवाद कहने का आवर मास्टर हमारे अध्यापक को, फॉर ही उनकी फोर्टी चालीस ईयर साल की ऑफ फेथफुल निष्ठावान सर्विस सेवा के लिए।
ये उनका अपना तरीका था। कहाँ गया? इट वाज देयर वे, ये उनका अपना तरीका था धन्यवाद कहने का, ये धन्यवाद कहने का उन-, उनका अपना तरीका था हमारे अध्यापक को उनकी 40 साल की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए। तो ऐसे पढ़ लीजिए, हमारे अध्यापक की 40 साल की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए धन्यवाद कहने का ये उनका अपना तरीका था। ठीक है, ऑफ शोइंग देयर रिस्पेक्ट, और सम्मान दिखाना, सो मतलब दिखाना, देयर अपना, उनका रिस्पेक्ट मतलब सम्मान, और सम्मान दिखाने के लिए फॉर द कंट्री, उस देश के लिए, उस देश के लिए सम्मान दिखाने का ये उनका अपना तरीका था। दैट वाज जो था, देयर्स उनका, नो मोर अब और अधिक उनका नहीं था, अर्थात अब उनका नहीं था। और उस देश के लिए जो अब उनका नहीं था, सम्मान दिखाने का ये उनका अपना तरीका था। आप शब्दों को पकड़िए, देखिए मैं आपके साथ हूं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, it was because they were sorry to, ऐसा इसलिए था क्योंकि वो दुखी थे, ठीक है। That they had not gone to school more, वो इसलिए दुखी थे क्योंकि वो ज़्यादा विद्यालय नहीं जा सके थे। इट वाज देयर वे, ये उनका अपना तरीका था। अब इस देयर वे को पकड़ लीजिए, ये उनका अपना तरीका था ऑफ थैंकिंग, धन्यवाद कहने का। आवर मास्टर, हमारे अध्यापक को, for his forty years of faithful service, उनकी 40 साल की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए, हमारे अध्यापक की 40 साल की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए हमारे अध्यापक को धन्यवाद कहने का यह उनका अपना तरीका था। और वह देश जो अब उनका नहीं रहा था, उस देश के प्रति शोइंग देयर रिस्पेक्ट, सम्मान दिखाने का, इट वाज देयर वे, ये उनका अपना तरीका था। ठीक है, तो स्पष्ट हो गया होगा। दो बार हमें एक ही चीज को पकड़ना था। तो ये हो जाएगा it was because they were sorry to that they had not gone to not gone to school more. तो इसका मतलब सीधा सीधा हो जाएगा कि ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्हें भी दुख था कि वो ज़्यादा स्कूल नहीं गए थे। और इस पूरे को जोड़कर आप ऐसे कह सकते हैं कि it was their way of thanking our master for his 40 years of faithful service and of showing their respect for the country that there was no there, there's no more. इस पूरे को आप ऐसे कह सकते हैं कि हमारे अध्यापक की 40 वर्ष की या फिर 40 साल की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए धन्यवाद देने और वह देश जो अब उनका नहीं था उस देश को सम्मान प्रदर्शित करने का यह उनका अपना तरीका था। क्लियर? वाइल जब आई मैं वाज थिंकिंग सोच रहा था ऑफ ऑल दिस इन सब चीज़ों के बारे में, जब मैं इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा था, आई हर्ड मैंने सुना, माय नेम मेरा नाम कॉल्ड पुकारा जाता हुआ, मैंने अपना नाम पुकारा जाता हुआ सुना।
अर्थात उसका नाम बुलाया गया। एम हैमल ने उसका नाम लिया होगा कि एम ए फ्रेंच खड़े हो जाओ, अब तुम सुनाओ। तो वही I heard my name called, मैंने अपना नाम पुकारा जाते हुए सुना। It was my turn, it यहाँ वाज था, माई टर्न मेरी बारी, टू रिसाइट दोहराने की। अब दोहराने की मेरी बारी थी, या फिर कह सकते हैं कि अब बोलने की मेरी बारी थी। उससे पूछा होगा कि पार्टिसिपल्स का नियम बताओ, तो वो कह रहा है कि अब बोलने की मेरी बारी थी। वाट क्या, वुड आई मैं, नॉट हैव गिवन दे सकता था, मैं कुछ भी दे सकता था। देने का मतलब कि मैं कुछ भी कर सकता था। टू बी, बी मतलब होना, क्या होने के लिए, एबल योग्य होने के लिए, टू से बोलने के, से मतलब होता है बोलना, एबल मतलब योग्य होना, तो बोलने के योग्य होने के लिए अर्थात बोलने के लिए, क्या बोलने के लिए, दैट उस ड्रेडफुल भयंकर रूल नियम को, फॉर द पार्टिसिपल्स, पार्टिसिपल्स के, पार्टिसिपल्स के उस भयंकर रूल को या फिर उस भयानक नियम को बोलने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था। लिखा तो ऐसे है कि बोलने के योग्य होने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था। आप इसको और सुधार कर और कटाई छटाई कर कर सीधा कह सकते हैं कि पार्टिसिपल्स के उस भयानक नियम को सुनाने के लिए, अपने अध्यापक को सुनाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था। कैसा सुनाना चाहता था? ऑल थ्रू पूरा का पूरा, वेरी लाउड बहुत जोर से या फिर बहुत ऊंची आवाज में, एंड क्लियर और साफ साफ। ठीक है, पुस्तक में कैसे लिखा है? What I, what would I not have given, मैं कुछ भी दे सकता था अर्थात मैं कुछ भी कर सकता था, टू बी एबल योग्य होने के लिए, टू से बोलने के या फिर कहने के योग्य होने के लिए, दैट उस ड्रेडफुल भयंकर रूल नियम को, फॉर द पार्टिसिपल पार्टिसिपल्स के ऑल थ्रू पूरा का पूरा, वेरी लाउड बहुत जोर जोर से, एंड क्लियर और साफ साफ। लेकिन इतना बढ़ा चढ़ाकर कौन बोलता है? हम तो सीधा सीधा अपने शब्दों को सुधारेंगे, अपने शब्दों को पटरी पर लाएंगे और सीधा सीधा कह देंगे कि पार्टिसिपल्स के उस भयानक नियम को बिना किसी गलती के पूरा का पूरा जोर जोर से सुनाने में समर्थ होने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था। या फिर आप इसको और छोटा करें तो आप इसको कह सकते हैं कि पार्टिसिपल्स के उस भयानक नियम को बिना किसी गलती के पूरा का पूरा जोर जोर से सुनाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था।
यहाँ पे कहने का मतलब है कि फ्रेंच कह रहा है कि मैं पार्टिसिपल्स के उस कठिन नियम को जोर से और स्पष्ट रूप से और बिना किसी गलती के पढ़ना चाहता था। ठीक है, ये बात लिखी नहीं गई है, मैंने अपनी तरफ से जोड़ के बताई है आपको। ठीक है, चलिए जितना लिखा है उतना ही समझिए। वो चाहता था कि वो सुनाए। एंड विदाउट वन मिस्टेक, मैंने शायद ये भी जोड़ दिया कि विदाउट बिना वन मिस्टेक एक भी गलती के, बिना एक भी गलती के। जब मैं पढ़ा रहा था मैंने शायद इस पर ध्यान नहीं दिया, मैं वहां पे खड़ा हुआ, मैंने बोर्ड पे नजर डाली और पूरा रिवीजन करा दिया, लेकिन शायद मैंने ये नहीं बताया था साफ साफ एंड विदाउट बिना वन मिस्टेक, बिना एक भी गलती के, तो बिना गलती के। ठीक है, अब जैसे मैं आपके पास यहाँ पे खड़ा हुआ तो मैं ऐसे पढ़ता हूँ तो पूरा एक तरफ से पढ़ता चला जाता हूँ। ठीक है, उम्मीद है आपको चीजें स्पष्ट रूप से समझ में आ रही होंगी। आइए, बट लेकिन आई गॉट मिक्स्ड, मिक्स मतलब उलझ जाना, मिक्स्ड अप मतलब मैं उलझ गया, मैं अटक गया। But I got mixed up, लेकिन मैं अटक गया। On the first word, first word मतलब शुरू में ही, फर्स्ट वर्ड मतलब जैसे मुझे कलम लिखना है तो मैं का ही नहीं लिख पाया, तो वो हो गया फर्स्ट वर्ड, लेकिन मैं शुरू में ही अटक गया। एंड स्टूड और खड़ा रहा देयर वहीं पर, और वहीं पर खड़ा रहा, होल्डिंग पकड़े हुए, ऑन टू माई डेस्क अपनी डेस्क पकड़े हुए, और अपनी डेस्क पकड़े हुए खड़ा रहा। माय हार्ट मेरा हृदय, मेरा दिल बीटिंग धड़क रहा था। एंड नॉट डेयरिंग और हिम्मत नहीं हो रही थी टू लुक अप ऊपर देखने की, और ऊपर देखने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी। ठीक है, तो आप इसको सीधा सीधा ऐसे कह सकते हैं, लेकिन मैं पहले शब्दों पर ही उलझ गया, या फिर लेकिन मैं शुरुआत में ही अटक गया और मेज पकड़कर खड़ा रहा। मेरा दिल जोरों से धड़क रहा था और मुझ में ऊपर देखने की हिम्मत नहीं थी। अब इसके आगे इसके थर्ड पार्ट में पढ़ेंगे, क्योंकि मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं ताकि आपको एक एक लाइन, एक एक शब्द, एक एक अक्षर अच्छी तरह से तैयार हो जाए। हैंड रिटन नोट्स के लिए चाहे किसी के भी चाहिए, physics, chemistry, maths, bio, Hindi, English, English के क्वेश्चन आंसर के नोट्स, कुछ भी चाहिए, नोट्स चाहिए, सब तरह के नोट्स अवेलेबल हैं। नोट्स के लिए स्क्रीन पर जो नीचे नंबर चल रहा है उस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, आपकी जो class 12th की उड़ान बैच चल रही है उसमें आप सभी के लिए 50% का डिस्काउंट है, और शायद इसी महीने के लिए था।
ये जो कूपन है हमारा Desire point का जो Medha Academy App है उस पर आपकी daily physics, chemistry, math, bio, hindi, English सभी सब्जेक्ट की Classes चलती हैं। और जो उसकी फीस थी वो अट्ठारह सौ निन्यानवे रुपये थी, लेकिन अभी के लिए इस महीने के लिए आप सभी को उड़ान बैच पर 50% की छूट दी गई है। तो जो सब, अ, विषय यानी जो बैच आप 1899 में ले रहे थे वो बैच आपको साढ़े नौ सौ रुपये में ही मिल जाएगी। तो अगर आप उड़ान बैच में जुड़कर physics, chemistry, maths, bio, hindi, English सभी सब्जेक्ट बिल्कुल बेहतर तरीके से, बहुत सरल शब्दों में और योग्य अध्यापकों से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारा Medha Academy App Download कर लीजिए। Desire point का Medha Academy App Download कर लीजिए। ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, चाहे तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो जो नीचे नंबर चल रहा है उस नंबर पर अगर आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर देते हैं हाय लिखकर, तो भी उधर से एक रिप्लाई आएगा और उस रिप्लाई में नीचे ऐप का लिंक होगा। उस लिंक पर क्लिक करिए, ऐप को अपने फ़ोन में डाउनलोड करिए और ऐप को अपने फ़ोन में डाउनलोड करके मन लगा के पढ़ाई कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नए वीडियो लेक्चर में किसी नए चैप्टर के साथ। और हाँ, बैच लेने से पहले एक बार कॉल करके बात कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि अगर कोई भी दिक्कत हो या फिर कोई और ऑफर चल रहा हो आपको पता चल जाए, ठीक है। और ये जो बैच है ये सिर्फ इस साल के लिए है, अर्थात ये सिर्फ 2024 के लिए है, ठीक है। तो 2024 में अगर पढ़ना चाहते हैं आप उड़ान बैच में जुड़कर तो Medha Academy App Download करिए। कोई भी दिक्कत हो तो कॉल करके या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप मुझसे बात कर सकते हैं, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। अगले वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, तब तक आप यहाँ तक पूरा कंप्लीट एक बार पढ़ लीजिए आराम से, बहुत आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, आपका सिलेबस सा समय कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा चैप्टर नहीं है आपकी पुस्तक में।